हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है the length and breadth of a rectangular park are 98 metre and 73 metre respectively. Respectively का मतलब होता है कि अगर पहले क्या दे रखा, लेंथ दे रखी तो ये लेंथ होगी पहले, और फिर ब्रेथ दे रखी तो ब्रेथ, जैसे हमारा लिखा हुआ उसी ढंग से हमारी वो होगा। ठीक है, find the perimeter of park. भाई हमारे पास एक रेक्टेंगुलर, ये हमारा रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल क्या होता है जिसकी टू साइड इक्वल होती, ये लेंथ होती, ये ये ब्रेथ होती। अब देखो लेंथ दे रखा एट नाइन्टी एट मीटर और ब्रेथ कितनी दे रखी seventy six metre respectively. Find the perimeter. अब पैरामीटर क्या होता है, इनके चारों साइड का जो सम आएगा वो हमारा पैरामीटर होता है। मतलब चारों साइड का जो सम आएगा क्या होगा, पैरामीटर। भाई ये भी 98 होगा तो ये भी 76 होगा। अब चारों साइड का सम को हम क्या कहते हैं, पैरामीटर कहते हैं। लेकिन हम इसको फॉर्मूले से करेंगे तो पैरामीटर हमारा क्या हो जाएगा, perimeter of a rectangular park. Park क्या फॉर्मूला होता है, टू एल प्लस बी। हमने कहा चारों साइड का सम, तो ये टू एल प्लस बी क्या हो गया भाई, ये क्या हमारी लेंथ है तो हमने बोला लेंथ भाई, ये हमारी क्या होती ब्रेथ होती, तो हमने प्लस किया ब्रेथ, फिर हमारी लेंथ आ गई कितनी है, फिर लेंथ तो हमने प्लस किया लेंथ, फिर हमने बोला भाई ब्रेथ है तो इसको भी प्लस कर दो ब्रेथ। अब इसको देखो दो लेंथ है हमारे पास तो हमने बोला टू लेंथ और टू ब्रेथ है तो टू हमने ब्रेथ कर दी। अब ये टू को दोनों में टू है तो हमने ये बाहर लिया तो एल प्लस बी ये हमारा बन जाता है फॉर्मूला। पैरामीटर का फॉर्मूला क्या होता है, टू ब्रैकेट में एल प्लस बी। ओके, अब देखो पैरामीटर टू एल हमारा कितना है, एल हमारा दे रखा 98 मीटर और बी कितना दे रखा है 76 मीटर। अब perimeter of the rectangular park two ऐसे रहेगा बाहर, देखो एट और सिक्स कितना हो जाएगा फोर्टीन, कैरी एक, नाइन और सेवन कितना होगा सिक्सटीन, एक कैरी थी seventeen, one seventy four metre. अब इसको मल्टीप्लाई कर दो भाई, टू फोर जा एट, टू सेवन जा फोर्टीन, टू वन जा टू वन फाइव, ये मीटर में तो मीटर। तो perimeter of the rectangular field कितना आया five hundred forty eight metre. Okay.